हेलो फ्रेंज तो चलिए मैं आज आपको फिर से कौन नए जानका टेबल मेट बताने वाली हूँ जो जिसके लिए मैंने यहां पर तीन कलर ले लिये हैं और तीनों कलर की बूल को मैंने फोल्ड किया हुआ है और यहां पर मैंने आठ नंबर मोटी वाली स्लाई ली हुई है तो इसी से मैं बहुत ही पैरास आपको डोर मेट बनाना बताऊंगी आप इसे पुरानी चुन्नी और साडी में भी आसानी से बना सकते हैं यहां पर मैं बूल में बता रही हूँ जिसको आप टेवल मेट की जगा या दोर मेट की जगा या पूजा आसन की तरह या थाल पोस की जगा किसी भी तरह से आप यूज कर सकते हैं तो यहां पर थीन कलर ले लिये हैं आप अपनी पसंद δाल को बैल करें और बैल आइकन को प्रेश करें ताकि आपके पास मेरी वीडियो के नौ-टेपी पिसल पोहां सकें तो दिखिये मैंने बूल को फोल्ड कर लिया है और यहाँ पे हम फंदा डालेंगे तो यहाँ पे मैं आपको 24 फंदों में बनाना बताओंगी आपको जितना बड़ा चाहिए आप अपने इसाब से इसी तरह से फंदेश में ले सकते हैं तो देखे 24 फंदे में आपको बनाना बताओंगी यह देखे एक, दो, तीन, चार, पांच, शेर इसी तरह से मैं आया यहाँ पे 24 फंदा अपना डाल लेती हूँ फिर उसके बाद आपको दिखाती हूँ तो देखे फ्रेंज मैंने यहाँ पे 24 फंदा ले लिया है आप अपने हिसाब से यहाँ पे फंदे ले सकते हैं तो देखे जितना भी बड़ा आपको चाहिए इसमें आप फंदे और भी बढ़ा केस को बड़ा छोटा कर सकते हैं तो देखे फर्स्ट रो को हम इस तरह से बना लेंगे बहुत ही सिंपल सा और इजी सा आपको एक बहुत ही प्यारा सा दोर्मेट बनाना बताएंगे जो बनाने में बिलकुल इजी है तो फर्स्ट रो को हम इस तरह से बना लेंगे और देखे इसे आप पुराने चुन्नी और साडी में भी आराम से बना सकते हैं मैं आपको वूल में बता रही हूँ तो आपका जो भी आपके पास पुराने कपड़े हैं चुन्नी यां साडी यां उसमें आप आराम से इस प्यारे से डोर्मेट को बना सकते हैं तो देखिए, फर्ष्ट रो हमने यहाँ पर बना ली, यह रिखिए, यह रिखिए, फर्ष्ट रो को मैंने बना लिया, अब यहाँ से हम अपना इसमें दूसरा कलर को एड़ करेंगी, तो वो कैसे करना है? यह रिखिए, येलो कलर को हम यहाँ पर एड़ करेंगे, यह रिखिए, इस तरह से, दो फंदे हमने येलो से बनाए, और आगे के फंदे हम अपना ये ब्लू कलर से ही बना लेंगे, दो, तीन बनगे ब्लू कलर से, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नौ, दास, ग्यारा, बारा, तेरा, चोदा, पंदरा, सोला, सत्रा, ठारा, उन्निस, बिस और लाश्ट के इधर मेंने ब्लू कलर के दो फंदा छोड़ दिया है, यहीं से पलड जाएंगे, और सीधी सलाई में आपको एक बार बना के दिखा रहे हूं, सीधी सलाई को जैसे ही जो फंदा जैसा है, उसी कलर से हम इनको बनाते हुए जाएंगे, यह रखिए, दो हमने ऐसे ही इसको बनाना है, जो फंदा जैसा है, उसी कलर से हम इनको बनाते हुए जाएंगे, यह देखिए, अब हम धागे को इधर की साइट करेंगे, और इसको हम इस साइड लाएंगे, तो इन दोनों को हम उपर से ऐसे लपेटते हुए आगे क्रोश कर लेंगे, और य किरेंगे इसको सीधा कर लेंगे क्यूंकि किनारी हमारी अच्छे से आश सके अब यह देखें फिर से हम आगे उल्टीगे पर एक है कि यहलो के दो फन्दे बनाएं फिर अगे से दो फन्द और ये ब्लू कलर के यलो कल लेंगे ये दिखे ऐसे अब यहां पे हम अपना ये ये दिखे दो तीन सोरी चार पाँच छेट साथ आठ नो डास ग्यारा बारा 13 14 15 16 16 फंदे बना लिए दो लाश्ट के छोड़ दियो और यहीं से पलट जाएंगे और सीधी सलाई जो जैसा फंदा है उसी कलर से हम बना लेंगे तो देखे मैंने सीधी सलाई बना ली है मैं आ गई उल्टी सलाई पे तो देखे हर बार हम अपना दो फंदा ब्लू बाला यल्लो करेंगे ये देखे पाँच और ये छे हो चुके हैं और लाश्ट के हम दो फंदे छोड़ेंगे तो ऐसे ही हम करते हुए बीच तक आजाते हैं उसके बाद आपको ये देखे हर बार हम अपना लाश्ट का दो फंदा छोड़ेंगे और यहां पे दो फंदा ये जलो करेंगे ये देखे यहां पे ये देखे 6 फंदा कर लिया है 2-2 करके और दो-दो करके हमने यहाँ पर अपना छे फंदा छोड़ दिया है तीन बार तो ऐसे ही हम यहाँ तक बीच में आ जाते हैं करते हुए और सीधी सलाई में आपको पता है कि कुछ नहीं करना है सीधी सलाई को जो जैसा फंदा है उसी कलर से हम इने बनाएंगे तो आईए मैं बीच तक आ जाते हूँ लास्ट में जब ब्लो कलर के चार फंदे रह जाएंगे तो मैं आपको फिर से दिखाओंगी तो इतना हम बना लेते हैं तो देखिए फ्रेंस यहाँ पर मैंने इतना इसको बना लिया अभी यहाँ पर हमने यह रिखी दू चार छे Wyatt दस दस फंदा हमने इधर दो दो करके चोड़ दिया है और देखिए दो चार छे आठ दस दस फंदे यहलो कर लिए हैं अभी चार फंदे बाकी हैं तो देखिए यहाँ पर हमने सीधी स्राई में जो फंदा जैसा है अब ये देखिए चार फंदे हैं तो यहाँ पर ये देखिए एक साइट से मैं पहले फंदे को बना रही हूं सीधी साइट से और उल्टी साइट से ऐसे ही उतार रही हूं क्योंकि अच्छे से यहाँ पर ये देखिए किनारी हमारी बन रही है तो देखिए 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 और 2 आगे से लेगे एक 11 और ये 12 तो देखिए यहां पर मैंने यालो कलर के 12 फंदे कर लिये है और इदर भी मैंने 12 फंदा 10 था दो और छोड़ दिये तो 12 फंदा इदर छोड़ दिये है तो यहां पर हम बीच तक यह देखिए इस तरह से आचुके हैं अब हमने क्या करना है यहां से यह दखिए हमने जो 12 फंदा अपना बना लिया यह यलो गलर और जो ब्लू कलर से 12 फंदा छोड़े हैं वो हम ब्लू कलर से सब फंदों को बना लेंगे यह देखिए एक जो छोड़े हुए है दो, तीन, चार, पाँच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारा और देखिए लाष्ट का बारा तो बारा फंदा बना लिया अब सीधी सलाई पे आ गए हैं सीधी सलाई में हमने क्या करना है जो जैसा फंदा है उसी कलर से हम इने बनाएंगे तो देखिए बारा फंदा इस फंदे को मैं उतार ली हूँ दो, तीन, चार, पाँच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारा और ये बारा अब ये हम धागा पीछे करेंगे और येलो वाले फंदे येलो कलर से बनाएंगे देखिए बारा फंदा एक, दो, तीन, चार, पाँच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारा और ये लास्ट का इस साइट से हम बना रहे हैं फंदे को बारा तो ये रिखिए आदिपत्ती बनके कम्प्लिट हो चुकी है यहां पर अब हमने जैसे ही हम इसे हम इसे हम इसे हम इ करते हुए उपर की तरफ गए हैं वैसे हम नीचे आएंगे तो उसके लिए हम क्या करेंगे ये दिखिए 2,3,4,5,6,7,8,9,10 अब ये दिखिए दो फंदा हम पहले हम क्या कर रहे थे हमने बलु वाला फंदा यल्लो किया था अब हम यल्लो को बलू से बनाएंगे तो ये दिखिए दो फंदा यलो वाला ब्लू कर लेते हैं इस तरह से ये देखिए दो तीन चार पांच छे साथ आठ नो दस ग्यारा और ये बारा लाश्ट का दो फंदा मैंने छोड़ दिया है और यहीं से सलाई को पलट जाएंगे सीधी सलाई को जो जैसा है उसी कलर से हम इने बना लेंगे तो देखिए फ्रैंस हमने सीधी सलाई बना ली है वैसे ही हम अब येलो वाले फंदे कम करेंगे हर बार ये देखिए और लाश्ट के फंदो को छोड़ते जाएंगे तो बहुत ही सिंपल सा है इजी सा है हमारा ये डिजाइन और बनने के बाद ये बहुत ही खुबसरत भी लगने वाला है ये देखिए अब दो फंदा हम ब्लू कर लेते हैं ये देखिए ऐसे और लाश्ट के दो फंदे फिर से छोड़ेंगे तो आईए हम यहाँ पे इन फंदो को ऐसे ही कर लेते हैं उसके बाद मैं आपको फिर दिखाती हूँ लाश्ट के दो दो फंदे छोड़ते हुए तो देखिए फ्रेंज मैंने यहाँ पे इतना इसको बना लिया और भी दो फंदे बाकी हैं लाश्ट के दो फंदे छोड़ने बाकी हैं तो देखिए यहां पर, अब हम यहां से यह देखिए, यह देखिए, दो, तेन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारा, और यह बारा, बारा फंदे मैंने बना लिये, लाश्ट के फिर से मैंने बारा फंदे छोड़ दिया, यह देखिए, दो, चार, छे, आठ, दस, बारा, अब यहां पर हम क्या करेंगे, अब यही से हम सबी फंदो को बना लेंगे, यह बारा फंदे जो छोटे हुए हैं, वो भी यह देखिए, इस तरह के से, तो यहां पर सब भी फंदो को हम, यह देखिए, अब यहां पर सीधी सलाई को भी हम पूरा बना लेते हैं, फिर उसके बाद आपको दिखाते हैं, फिर से, तो देखिए, फ्रेंस, हम सीधी सलाई को बना लिए हैं, यह देखिए, यह देखिए, और यह इस फंदे को हम नहीं बनाएंगे, क्योंकि यहां पर दूसरा कलर लगाना है, इसको पीछे करेंगे, और इसको बिना बुना उतार लेंगे, ऐसे, तो यहां पर यह एक कली बनक तीसरा कलर इसमें एड़ कर देती हूँ, यह देखिए, ऐसे, बिलो कलर के धागे को आप कट भी कर सकते हैं, चाहे आप सासाथ में ले जा सकते हैं, वो आपकी, यह देखिए, जैसा भी आपको ठीक लगे, आप उसतर ऐसे कर सकते हैं, तो यहां पर हम पूरी सलाई को, इसी कलर से पिंग कलर से बना लेंगे और सीधी सलाई को भी बना लेंगे यह देखिए इस तरीके से बहुत ही सिंपल सा है और बनने के बाद तो यह बहुत ही खुबसूरत भी लगेगा यह देखिए इस तरीके से देखिए आगे हम सीधी सलाई पर तो हम भी ना वुन्य उतारेंगे और आगे के सब भी को बना लेते हैं उसके बाद आपको उल्टी स्राई पर फिर दिखाती हूं तो देखिए हम लास्ट तक आगे हैं अब यह देखिए इस वाले फंदे को ऐसे बनाएंगे एक कली तो बन की कंप्लिट है दूसरी कली आपको बता रहे हैं तीसरा कलर एड़ कर दिया है अब यह देखिए यहां पे हम दो फंदा अपना फिर से यह देखिए यलो बनाएंगे और लाश्ट के दो फंदे पिंक वाल चोड़ेंगे जैसे मैंने आपको सुरू से बताया है सेम तरीके से ऐसे ही पूरे डोर्मेट को हर कली बनानी है तो बहुत ही सिंपल सा है अब यह देखिए फिर से हम बीच तक आएंगे जैसे यहां तक बीच तक आगे थे दो फंदे लाष्ट के छोड़ते हुए और बार फंदा इधर यल्लो करते हैं और दो दो करके बारा फंदा इधर चुड़ जाएगा उसके बाद सभी फंदो को बना लेना है बनाने के बाद फिर से हम ये वाला करेंगे क्योंकि उपर की साइड ले जाएंगे फिर ऐसे ही बनाते हुए तो मैं इसको ऐसे ही बना के complete करूँगी ये देखे लाश्ट के दो फंदे छोड़े और यहीं से सलाई को पलटेंगे ये देखे तो चलिए मैं बहुत ही सिंपल तरीके से इसको थोड़ा सा बना लेती हूँ उसके बाद आपको फिर दिखाती हूँ ऐसे ही हमने बनाना है जैसे मैंने आपको शुरुआ से बताया है तो देखे फ्रेंस मैंने इतना इसको बना लिया है और यहां पर यह फुल पत्ती हमारी एक, दो, ती, चार चार पत्तियां बन चुकी है इसी तरह से मुझे पूरा डूरमेट कंप्लेट करना है जैसे मैंने आपको यहां पर बताया है सेम तरीके से आपको वैसे ही बनाना है तो यहां पे आदी पत्ती से मैंने शुरुवात की है इसके और यहां पे यह देखिए फुल पत्ती हमारी बन के complete हो गई है तो देखिए बहुत ही प्यारा सा लग रहा है और बनाने में तो बिल्कुल ही easy है आप इसे यह देखिए बहुत ही simple तरीके से बना सकते हैं और पुर कलियां बनाके uh look तो चलिए हम इसको ऐसे ही कंपलीट करते हैं आप सेम तरीके शूक्ति ऐसे ही URL ऴाता सकते हैं ने जाप मैं बताया है तो चलिया बनाके इसको अधान एक आध करते हैं झाल झाल